तो फाइनली हम आज से रिवीजन सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं सीएमए और एफएसएम का। रिवीजन सीरीज का शेड्यूल क्या रहने वाला है, रोज शाम को 6 बजे के अराउंड हम यूट्यूब पर एक वीडियो अपलोड करेंगे रिवीजन सीरीज के अंडर, और आपके बेनिफिट के लिए हम क्या करेंगे, दो प्लेलिस्ट बना देंगे। सीएमए के रिवीजन सीरीज की अलग प्लेलिस्ट बना देंगे, एफएसएम के रिवीजन सीरीज की अलग प्लेलिस्ट बना लेंगे, ताकि आपको सीक्वेंस में एक ही जगह पर सारी वीडियोस दिख जाएं। आज हम सीएमए के रिवीजन से स्टार्ट कर रहे हैं और कुछ दिनों के बाद एफएसएम के भी रिवीजन लेक्चर्स यूट्यूब पर आने शुरू हो जाएंगे। अब क्लास में ना हम कुछ नोट्स यूज करेंगे रिवीजन के दौरान। वो नोट्स आपके पास दो तरीके हैं। पहला कि आप एक रिवीजन के लिए रजिस्टर मेंटेन कर लीजिए और वो नोट्स आप साथ-साथ नोट करते चले जाइए। जब मैं कुछ समझाऊं तब आपको नोटिंग नहीं करनी है, ऑफकोर्स वीडियो पॉज करके ही नोट कीजिएगा। जब मैं कुछ बोल रहा हूं तो आप सुनने पे ज्यादा ध्यान लगाइएगा। और दूसरा तरीका यह है कि अगर आप नोटिंग नहीं करना चाहते तो जो हम क्लास में रिवीजन नोट्स यूज करेंगे उसका पीडीएफ आपको अवेलेबल करा देंगे। पीडीएफ कहां पर अवेलेबल कराएंगे, वो हम अपने टेलीग्राम चैनल पर जो है वो अवेलेबल करवा देंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे शेयर कर दूंगा, वो आप वहां से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। कई बार लिंक से टेलीग्राम चैनल ओपन नहीं होता तो आप अपने टेलीग्राम अकाउंट में CA Mukesh Jaswani टाइप करेंगे तो हमारा चैनल आपको दिखेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आप टेलीग्राम यूज ही नहीं करते तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मुझे इस नंबर पर एक व्हाट्सएप मैसेज छोड़ दीजिएगा, अपना नाम लिखिएगा और ये लिख दीजिएगा I am interested in revision series. मैं आपको एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड करूंगा और फिर मेरी तरफ से आपको PDF Notes मिलने शुरू हो जाएंगे। PDF Notes कब मिलेंगे? जैसे ही हम कोई एक चैप्टर पूरा खत्म कर लेंगे तो उसका PDF Notes हम जो है टेलीग्राम चैनल पर और ब्रॉडकास्ट लिस्ट में हम वहां पर भेज दिया करेंगे। और जैसे हम आज रेशियो चैप्टर से शुरू करेंगे तो जैसे ही हमारा रेशियो टॉपिक पूरा रिवाइज हो जाएगा उसके बाद जो भी हमने क्लास में PDF Notes रेफर किए होंगे उसका पीडीएफ अवेलेबल हम ऐसे करवा देंगे। देखो, मुझे लगता है एक टीचर भी ना लाइफ लॉन्ग स्टूडेंट ही रहता है, वो भी हर रोज कुछ ना कुछ नया सीख ही रहा है और कई बार उसे स्टूडेंट्स ही अपने फीडबैक के थ्रू बहुत कुछ सिखा देते हैं। तो मैं चाहूंगा कि आपको हमारे रिवीजन लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं वो आप कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छे लगे तो आप प्लीज उसे लाइक भी कर दीजिएगा। और आपका फीडबैक तो मोस्ट welcome, आप अगर कुछ फीडबैक देना चाहते हैं बिल्कुल दीजिए, और अगर हमें लगा कि वो फीडबैक तो 100% इंप्लीमेंट करने वाला है तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि उसको इंप्लीमेंट भी कर सके। तो wish you all the very best. तो फिर देर किस बात की, आइए स्टार्ट करते हैं अपने पहले रिवीजन लेक्चर्स के साथ। Good afternoon all of you. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं रिवीजन Ratio Analysis टॉपिक से, और इस टॉपिक का मैं रिवीजन स्टार्ट करूं उससे पहले मैं कुछ एक दो छोटी छोटी बातें आपको बताना चाहूंगा। सबसे पहली बात, उन बच्चों के लिए जो बच्चे मुझसे पढ़े हुए हैं, अगर कोई बच्चा मुझसे पढ़ा हुआ है तो हमने क्लास में एक सीक्वेंस फॉलो किया था किसी भी टॉपिक को कवर करते वक्त।
आप लोगों को आसानी हो, आप कोरिलेट कर पाएं, इसलिए हम Revision के वक्त भी वही सीक्वेंस फॉलो करेंगे जो सीक्वेंस हमने क्लासेस के दौरान फॉलो किया था। जैसे कि आपको याद होगा, हमने जब रेशियोज टॉपिक स्टार्ट किया था तो सीधा रेशियो से स्टार्ट नहीं कर दिया था, हमने उससे पहले रेशियो में यूज होने वाली कई सारी टर्म्स पे बात की थी, जैसे कि शेयर होल्डर फंड्स क्या होता है, कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होता है, क्विक एसेट्स क्या होते हैं। ऐसे ही हम यहाँ Revision के दौरान भी वही सीक्वेंस फॉलो करेंगे ताकि आप उस चैप्टर को कोरिलेट कर पाएं कि हाँ सब कुछ हमारा कवर हो रहा है Revision के दौरान भी। जो बच्चे मुझसे नहीं पढ़े हुए उनके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है, भैया आपको कवरेज से मतलब है और कवरेज ज्यादा आप किसकी चाहते हैं, भाई स्टडी मटेरियल हमारा कवर हो जाए, तो हमारी पूरी कोशिश रहेगी Revision के दौरान कि हम अपना जो इंस्टीट्यूट ने स्टडी मटेरियल इशू किया है उसको दिमाग में रखते हुए अपने Revision को हम करें। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज होती है पास्ट ईयर के एग्जाम क्वेश्चंस। पास्ट ईयर में जिस तरह के क्वेश्चंस आए हुए हैं हम कोशिश करेंगे Revision करते वक्त उसी तरह का अप्रोच अपने दिमाग में रखें। ऑफ कोर्स रेगुलर क्लासेस में हम जितने क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं, कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है तो हम डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ भी इवन क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, लेकिन Revision का और रेगुलर क्लास का जो ऑरा होता है, एनवायरनमेंट होता है, वो डिफरेंट होता है। ऑफकोर्स Revision क्लास का एनवायरनमेंट थोड़ा सा फास्ट ट्रैक रहता है, तो हम यहाँ पर उतने तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, पर हाँ मेरी फिर भी कोशिश रहेगी कि मैं किसी कॉन्सेप्ट को अगर रिवाइज करवाऊं तो उससे रिलेटेड कोई अगर इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन एमसीक्यू है, तो वो भी हम साथ में कवर करें। ठीक। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर किसी चैप्टर, किसी बच्चे को Ratio Analysis डिटेल में पढ़ना है, उसके पास अगर वक्त है, तो Ratio Analysis पूरा का पूरा टॉपिक जो है वो यूट्यूब पर अपलोडेड है। आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाइएगा, वहां पर Ratio Analysis के नाम से एक पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, दस क्लासेस हैं और किसी भी क्लास के डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाएंगे तो वहां पर आपको PDF Notes भी मिल जाएंगे, ताकि पूरी क्लास में जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तो वहां पर आप वो देख पाएं। Ratio Analysis में इतना वक्त इसलिए भी लग जाता है क्योंकि ये टॉपिक इंडिविजुअली तो इंपॉर्टेंट है, इसकी खुद की अकेले में तो इंपॉर्टेंस है ही, लेकिन ये बाकी चैप्टर्स में भी दखल देता है और भी चैप्टर्स में इनडायरेक्टली डायरेक्टली इसका यूज है। उसके अलावा कई बच्चे इस बात पे ध्यान नहीं देते, एफएम में भी इस चैप्टर से डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मतलब Ratio Analysis भले ही इंस्टीट्यूट ने क्लियरली नहीं बोला कि हमारे सिलेबस में है एफएम में, लेकिन एफएम में भी Ratio Analysis से क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए इस टॉपिक को डिटेल में पढ़ना जरूरी है। तो चलिए फिर देर किस बात की, आइए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक का Revision करना। पहला जो हम यहाँ पर कॉन्सेप्ट रिवाइज कर रहे हैं वो है शेयर होल्डर फंड्स। जब हम रेगुलर क्लासेस में भी रेशियोज करते हैं तो हम सीधा रेशियोज में जंप नहीं करते, क्योंकि रेशियोज में कई सारी टर्म्स यूज होती हैं, तो पहले हम उन टर्म्स पर बात कर लेते हैं ताकि जब रेशियोज करना शुरू करें तो उन टर्म्स का आइडिया हमें पहले से ही हो। शेयर होल्डर फंड एक ऐसी टर्म है जो काफी यूज होती है पूरे रेशियोज टॉपिक में।
शेयर होल्डर फंड्स नाम ही आप देख रहे हैं, मालिकों का पैसा। मालिकों के पैसे में जनरली हम दो लोगों को इंक्लूड करते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर तो मालिक हैं ही, लेकिन हम जब अकाउंटिंग की बात करते हैं, Corporate Accounting की बात करते हैं, तो प्रेफरेंस वालों को भी हम मालिकों का ही दर्जा देते हैं। हालांकि मालिक जैसा कोई फीचर उनमें होता नहीं, बट स्टिल हम उन्हें मालिकों का ही दर्जा देते हैं। तो अगर हम इक्विटी कैपिटल और प्रेफरेंस कैपिटल को जोड़ दें तो हम फिर अब उसको नाम देना शुरू कर देते हैं एक शेयर कैपिटल। मतलब इक्विटी कैपिटल और प्रेफरेंस कैपिटल को जोड़ दें तो हम फिर क्या बोलते हैं, शेयर कैपिटल। जनरली हम एक प्रॉफिटेबल कंपनी की ही बात करते हैं और जितने भी प्रॉफिट्स कंपनी की बैलेंस शीट में होते हैं वो अल्टीमेटली बिलोंग मालिकों को ही करेंगे ऑफ कोर्स। इसलिए हम यहां पर एक चीज और जोड़ देते हैं, reserves and surplus. Reserves and surplus दो टर्म से बना है, रिजर्व्स और सरप्लस। जब हम रिजर्व्स बोलते हैं तो रिजर्व्स का मतलब सारे reserve, general reserve, capital reserve, capital redemption reserve, securities premium, जितने भी रिजर्व आप दिमाग में सोच सकते हैं। जब हम नॉर्मल क्लास में तो पूरी लिस्ट लिखते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए जितने भी रिजर्व आपके दिमाग में आते हैं, क्योंकि रिवीजन करें ना, वो सारे रिजर्व यहां पर आते हैं। और सरप्लस जो वर्ड है ये यूज होता है generally profit and loss account के क्रेडिट बैलेंस के लिए। मतलब जब हम सरप्लस वर्ड यूज करते हैं तो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो क्रेडिट बैलेंस होता है उसके लिए यूज करते हैं। Credit balance denotes profits, debit balance denotes losses. तो अगर हम एक ठीक ठाक प्रॉफिटेबल कंपनी की बात कर रहे हैं तो तीन चीजों को जोड़ के शेयर होल्डर फंड आ जाते हैं, equity share capital, preference share capital और जितने भी रिजर्व्स और सरप्लस आपको बैलेंस शीट में दिख रहे हैं उनको भी जोड़ दो तो हमारा शेयर होल्डर फंड आता है। लेकिन एक ऐसी कंपनी जिसके पास नुकसान है, बहुत सारे पास्ट ईयर में लॉसेस हो रखे हैं, एक्यूमुलेटेड लॉसेस हैं, तो लॉसेस फिर हम माइनस कर देंगे। ऑफ कोर्स ये लॉसेस किसको, जब प्रॉफिट्स मालिकों को बिलोंग करते हैं तो लॉसेस भी मालिकों को ही बिलोंग करेंगे, तो लॉसेस हम क्या कर देंगे फिर माइनस कर देंगे अगर बैलेंस शीट में लॉसेस हैं। और इवन अगर बैलेंस शीट में कोई फिक्टिशियस एसेट अगर दिख रहा है, फिक्टिशियस एसेट मतलब एसेट जैसा उसमें कोई फीचर है नहीं, लेकिन फिर भी हम उसको एसेट बोल रहे हैं because उनका बैलेंस डेबिट होता है, जैसे कि preliminary expenses, discount on issue of shares और Debentures. अगर ये शेयर्स पे तो नहीं होता, discount on issue of Debentures, ये सब अगर आपको दिख रहा है तो हम उसको भी माइनस कर देंगे because ultimately ये जो नुकसान है जो पीएनएल में डेबिट होने हैं, अब नुकसान है तो जब नुकसान अगर जाएगा तो किसके हिस्से में जाएगा, मालिकों के हिस्से में जाएगा। तो शेयर होल्डर फंड्स का अगर मैं फॉर्मूला बोलना चाहूं तो क्या बोलूं, शेयर होल्डर फंड्स का फॉर्मूला हो जाएगा मालिकों का कैपिटल जोड़ दो, इक्विटी कैपिटल, प्रेफरेंस कैपिटल, अगर उनके रिजर्व्स है तो वो जोड़ दो, अगर नुकसान है माइनस कर दो, और अगर कोई फिक्टिशियस एसेट है तो वो भी हमें माइनस करना होगा। ये डिस्कशन किसका होता है, शेयर होल्डर फंड्स का। शेयर होल्डर फंड्स के दो बड़े पॉपुलर नाम होते हैं। नॉर्मल क्लासेस में हम चार नाम लिखते हैं, लेकिन पॉपुलर नाम जो सबसे ज्यादा यूज होते हैं थ्रू आउट रेशियोज वो है एक प्रोप्राइटरी फंड्स और दूसरा नेटवर्थ। तो ये दो नाम आपको ध्यान रखने हैं क्योंकि ये दो नाम काफी यूज होते हैं, नेटवर्थ भी काफी यूज होता है और प्रोप्राइटरी फंड्स भी यूज होता है। ये शेयर होल्डर फंड्स के दो नाम हैं जो कि बहुत पॉपुलर है। इसके अलावा दो नाम और भी होते हैं, ओनर्स फंड बोल देते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू भी बोल देते हैं, पर ये दो नाम सबसे ज्यादा पॉपुलर हैं।
तो शेयर होल्डर फंड का formula equity capital preference capital, सारे रिजर्व को जोड़ दो और लॉसेज है तो माइनस कर दो, कोई फिक्टिशियस एसेट है तो वो भी माइनस कर दो, और उसके अलावा इनके दो नाम याद रखना, नेटवर्थ और प्रोप्राइटरी फंड्स। उसके बाद एक अगला जो कॉन्सेप्ट जो इसी से कनेक्टेड है वो होता है इक्विटी शेयर होल्डर फंड्स का। अब शेयर होल्डर फंड्स में हमने प्रेफरेंस वालों को लिया, लेकिन मैंने आपको बताया मालिकों जैसा कोई फीचर उनमें होता नहीं। देखा जाए तो असल में सच, सच्चे ऑनर तो कौन है, इक्विटी शेयर होल्डर। तो अगर मैं शेयर होल्डर फंड में से प्रेफरेंस शेयर वालों को बेदखल कर दूं, कहूं भाई तुम बाहर निकलो, तो सबका सब किसका है, मालिकों का, मतलब इक्विटी का। तो प्रेफरेंस वाले सच्चाई में मालिक वाले होते नहीं है। मतलब ये हुआ कि मैं अगर शेयर होल्डर फंड्स में से प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को माइनस कर दूं, शेयर होल्डर फंड्स में से प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को माइनस कर दूं, तो बचे हुए जितने भी फंड्स हैं उसको हम क्या बोल देंगे, इक्विटी शेयर होल्डर फंड्स। अब जरा यहां पर फोकस करें, जरा ध्यान सामने देखिएगा प्लीज, पेन छोड़ दीजिए अपने, यहां देखिएगा प्लीज। पहले एक तरीका है कि पहले मैं शेयर होल्डर फंड्स कंप्यूट कर लूं, मतलब ये फिगर निकाल लूं, और क्योंकि इसके अंदर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को जोड़ा हुआ है तो माइनस कर दो। और दूसरा तरीका ये भी तो हो सकता है कि जब मैं ये सब चीजें जोड़ूं, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को इग्नोर ही कर दूं, इसको क्या करें, जोड़ छोड़ो, इसको जोड़ो ही मत, मतलब equity capital plus reserve and surplus, preference को कंसिडर ही मत करो। अगर मैं प्रेफरेंस को कंसिडर ही नहीं करता तो equity capital plus reserve and surplus ये मेरा क्या आ जाएगा, इक्विटी शेयर होल्डर फंड्स, और अगर नुकसान है तो नुकसान माइनस कर दो, ये आ जाएगा इक्विटी शेयर होल्डर फंड्स। तो शेयर होल्डर फंड्स और इक्विटी शेयर होल्डर फंड में डिफरेंस किस चीज का है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का है। ये हमारा पहला कॉन्सेप्ट कवर होता है जो कि रेशियोज में यूज होता है शेयर होल्डर फंड्स और इक्विटी शेयर होल्डर फंड्स के नाम से। मालिकों से पैसा लेने के बाद अगर हमें पैसे की जरूरत पड़ती है तो फिर हम बाहर वालों के पास जाते हैं, और बाहर वालों में दो तरह के लोग मिलते हैं, जो हमें लंबे समय के लिए पैसा देते हैं और जो हमें कम समय के लिए पैसा देते हैं। लंबा समय मतलब यहाँ पर बारह महीने से ऊपर और बारह महीने से कम। जो हमें बारह महीने से ऊपर के लिए पैसा देते हैं उनको हम क्या बोल देते हैं, नॉन करंट लाइबिलिटीज या लॉन्ग टर्म लोन्स। कई सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, Debentures, पब्लिक डिपॉजिट्स, बॉन्ड्स, या फिर अगर हमने बैंक से लोन लिया है दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, तो ऐसे लोन्स को हम टर्म लोन बोल देते हैं, एक स्पेसिफिक टर्म के लिए लोन लिया है। और ऐसे ही करंट लाइबिलिटीज, करंट लाइबिलिटीज में दो मेजर एग्जाम्पल हम देखते हैं, क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल, जिसको अगर हम कंबाइन कर दे तो उसको फिर हम वर्ड देते हैं ट्रेड पेबल्स का। और उसके अलावा bank overdraft, cash credit, outstanding expenses, कई सारे और भी करंट लाइबिलिटीज हो सकती हैं। मेन बात जो यहाँ पर ध्यान देने वाली है वो ये कि अगर मैं इन दोनों लाइबिलिटीज को जोड़ देता हूँ, मतलब लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों को जोड़ देता हूँ, फिर हम जो टर्म यूज करते हैं वो यूज करते हैं टोटल डेट। टोटल डेट या टोटल लाइबिलिटीज या फिर लाइबिलिटीज टुवर्ड्स आउटसाइडर्स। अब कई बार ना ये टर्म यूज होती है। एग्जाम्पल जब हम जैसे आगे करंट रेशियो को डिस्कस करेंगे, आपको पता होगा करंट रेशियो में हमें करंट लाइबिलिटीज की जरूरत पड़ती है, तो कई बार वो करंट लाइबिलिटीज सीधे सीधे नहीं देगा आपको, वो टोटल डेट देगा और आपको लॉन्ग टर्म लोन देगा। तो टोटल डेट में से लॉन्ग टर्म लोन को माइनस कर देंगे तो क्या निकल आएगा, हमारा करंट लाइबिलिटीज निकल आएगा। तो वहां पर ये टर्म यूज होती है।
ठीक, उसके बाद आती है हमारी एसेट साइड। भाई ये हमारी लायबिलिटी साइड हो गई, जिसे हम इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड बोलते हैं। फिर आती है एसेट साइड। एसेट्स हमारे पास दो तरीके के होते हैं, फिक्स्ड एसेट्स और करंट एसेट्स। फिक्स्ड एसेट्स का एक नाम और भी है नॉन करंट एसेट्स। और फिक्स्ड एसेट्स दो तरीके के होते हैं, further tangible, intangible. Tangible assets को आज की दुनिया में हम property, plant and equipment word से जानते हैं। प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट में कई सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, land and building, plant and machinery, motor vehicle, laptops, computers. और इनटेंजिबल एसेट्स में patent, copyright, website, software, trademark, ये सब आता है। तो ये हमारे कौन से हैं? लॉन्ग टर्म एसेट्स हैं, जिसे हम नॉन करंट एसेट्स के नाम से जानते हैं। और फिर हमारे होते हैं करंट एसेट्स। करंट एसेट्स में एक बड़ी इंपॉर्टेंट टर्म रहती है क्विक एसेट्स की। करंट एसेट्स का ही पार्ट होता है क्विक एसेट्स और लिक्विड एसेट्स। इस पोर्शन को ना हम डिस्कस करेंगे अभी जब हम शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी में लिक्विड रेशो पर बात करेंगे। अभी हम आगे चल के जब रेशोज का रिवीजन शुरू करेंगे तो वहां पर लिक्विड रेशो में लिक्विड एसेट्स का, क्विक एसेट का यूज होता है, तो वहां पर हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल अभी हम करंट एसेट बोल के छोड़ रहे हैं, आगे चल के इस सब का डिस्कशन अभी करने वाले हैं हम, ठीक है। यहां पर बात क्या ध्यान देने वाली है, जब हम नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स को जोड़ देते हैं तो फिर हम एक वर्ड बोलते हैं टोटल एसेट। ये तो आप सब जानते हैं। टोटल रिसोर्सेज भी एक नाम होता है, ये बहुत कम बच्चों को पता होता है और कई बार एग्जाम में टोटल रिसोर्सेज वर्ड से भी क्वेश्चन दिया गया है। तो टोटल रिसोर्सेज मतलब टोटल एसेट्स का ही दूसरा नाम। तो अभी यहां तक जितना हमने डिस्कशन किया उसमें अभी एक डिस्कशन हमारा पेंडिंग है, वो क्या है? Quick assets. इसका डिस्कशन हम किसके साथ करेंगे? क्विक रेशो के साथ डिस्कस करेंगे। अगला कॉन्सेप्ट कौन सा है, आइए जरा देखते हैं। अगला कॉन्सेप्ट काफी इंपॉर्टेंट है जो थ्रू आउट रेशियोज यूज होता है, वो है कैपिटल एम्प्लॉयड का। जब हम वर्ड बोलते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड तो हमारा मतलब उन लोगों के पैसों से होता है जिन्होंने हमें लंबे समय के लिए पैसा दिया है बिजनेस करने के लिए। ये वो लोग हैं जो कहते हैं भाई ये लो बिजनेस करने के लिए पैसा, और कोई देने की जल्दी नहीं है, आराम से खाते पीते पैसे वापस कर देना। ऐसे लोगों के पैसों को अगर मैं जोड़ दूं तो हम बोल देंगे वो आ जाएगा कैपिटल एम्प्लॉयड। और ऐसे लोग कौन होते हैं? एक तो ऑफकोर्स मालिक लोग ही होंगे जिसको हम शेयर होल्डर फंड्स के नाम से जानते हैं, और दूसरा long term loan provider finance, debenture holder, या फिर बैंक से लोन लिया 10 साल, 15 साल, 20 साल। तो शेयर होल्डर फंड्स और लॉन्ग टर्म लोन्स, इन दोनों के पैसों को जोड़ दे तो हम बोल देंगे कैपिटल एम्प्लॉयड आता है। अब जरा बताओ शेयर होल्डर फंड्स में क्या क्या आता है? इक्विटी और प्रेफरेंस वालों का पैसा आता है। प्रेफरेंस वाले आपको पता ही है, section 55 redemption of preference shares का जो है 20 साल में उनके पैसे वापस करने होते हैं, और अगर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी ने इशू किया है तो 30 साल का पीरियड है। इक्विटी वालों का तो बेचारों का इतना बड़ा दिल होता है, वो तो कहते हैं कभी पैसे वापस ही मत करना। आपने कंपनी में पढ़ा होगा कि उनका पैसा तो सिर्फ वाइंडिंग अप के टाइम पर देना होता है, हालांकि बायबैक एक एक्सेप्शन है, लेकिन बायबैक करना कोई जरूरी थोड़ी है। और इक्विटी शेयर होल्डर्स को एग्जिट रूट देने के लिए कि भाई किसी शेयर होल्डर को अगर कंपनी से बाहर निकलना है तो उसको एग्जिट रूट देना पड़ेगा ना, तो उसके लिए सरकार ने स्टॉक मार्केट खड़ी कर रखी है जहां पर शेयर बेचे खरीदे जाते हैं, लेकिन कंपनी से कोई मांगने नहीं आता। तो equity share holder, preference share holder मतलब share holder funds, long term loan में डिबेंचर होल्डर हो गया, बैंक लोन वगैरह हो गया, ये भी हमें लंबे समय के लिए पैसा देते हैं। तो इन दोनों के पैसों को अगर मैं जोड़ दूं, मतलब अगर मैं कह दूं ये 100 और 70 को जोड़ दीजिए 100 प्लस 70 जोड़ दीजिए तो कितना हो जाता है ये 170, और ये 170 क्या है हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड। ये तो हुआ डायरेक्ट तरीका, रेड कलर का देखो, देख रहे हो ये बॉक्स बना हुआ है रेड कलर का, ये तो हुआ डायरेक्ट तरीका किसको निकालने का, कैपिटल एम्प्लॉयड को कंप्यूट करने का। फिर एक इनडायरेक्ट तरीका भी होता है कैपिटल एम्प्लॉयड को निकालने का। वो इनडायरेक्ट तरीका क्या है कि आप ले लो ये एसेट साइड, एसेट साइड ले लो, एसेट्स में हमारे कितने रुपए का इन्वेस्टमेंट है, 200 का, और ये एसेट्स में लगाने के लिए पैसा तो इन्हीं तीनों से लिया है भाई, 200 में इन तीनों के लगे हैं, लेकिन मुझे चाहिए उन लोगों का जिन्होंने लंबे समय के लिए पैसा दिया है। तो जो हमसे जल्दी पेमेंट मांगने के लिए आ जाएंगे 200 में से उसके उनके इन्वेस्टमेंट को माइनस कर दो। इन तीनों में जल्दी लेने के लिए कौन आ जाएगा, इन तीनों में जल्दी लेने के लिए ये करंट लायबिलिटी आ जाएगा, ये आ जाएंगे क्रेडिटर्स वगैरह बीपी वाला, तो इनको माइनस कर दो आप। तो 200 में से अगर मैं 30 को माइनस कर देता हूं तब भी तो क्या आ जाएगा, 170 आ जाएगा। भाई एक तरीका क्या है जो डायरेक्ट अप्रोच है, जिन्होंने लंबे समय के लिए पैसा दिया है उन्हीं के पैसों को जोड़ दो। फिर एक इनडायरेक्ट तरीका है कि एसेट साइड चले जाओ, टोटल ऑफ एसेट साइड देख लो, उसमें तीन लोगों का पैसा लगा हुआ है, मुझे सिर्फ उन्हीं लोगों का चाहिए जिन्होंने लंबे समय के लिए दिया है, मतलब दो लोगों का चाहिए, तो तीसरे वाले का माइनस कर दो ना। 200 में इस 30 की इन्वेस्टमेंट भी तो है, इस 200 में इस 30 की इन्वेस्टमेंट भी है, तो माइनस कर दो उसको। तो हमारे अपना दो फॉर्मूला हो गए, दो फॉर्मूला हमारे क्या हो गए, एक तो है डायरेक्ट अप्रोच जिसे हम बोल रहे हैं कि शेयर होल्डर फंड्स और लॉन्ग टर्म लोन्स को जोड़ दीजिए, शेयर होल्डर फंड्स और लॉन्ग टर्म लोन्स को जोड़ दीजिए, इन दोनों को जोड़ दो तो क्या आ जाएगा, कैपिटल एम्प्लॉयड। दूसरा क्या है, इनडायरेक्ट अप्रोच है। यहां पे हमने क्या किया, हमने कहा फिक्स एसेट को जोड़ो, करंट एसेट को जोड़ो, इन दोनों को जोड़ के क्या आएगा, टोटल एसेट्स, और उसमें से करंट लायबिलिटी को माइनस कर दो। टोटल एसेट्स में क्योंकि सबका पैसा है तो करंट लायबिलिटी को माइनस कर दो। और इसको हम इस नजर से भी देख सकते हैं कि मैं अगर इस करंट लायबिलिटी को यहां से हटाकर यहां पे ले आऊं, मतलब ये जो थर्टी यहां ले लेके आऊंगा तो माइनस कर दूंगा ना, तो ऐसा भी कर दूं तो current assets minus current liability को हम एक नाम दे देते हैं, और वो नाम क्या है, वर्किंग कैपिटल। मतलब ये हुआ कि या तो ऐसा कह लो कि टोटल एसेट्स में से करंट लायबिलिटी को माइनस कर दो, या फिर ये कह लो कि फिक्स्ड एसेट्स और वर्किंग कैपिटल को जोड़ दो। वर्किंग कैपिटल का मतलब करंट एसेट्स में से करंट लायबिलिटी माइनस हो चुकी है। मतलब ये है कि मैं, एक तरीका है कि ब्रैकेट यहां पे लगाऊं, यहां ब्रैकेट लगाऊं तो टोटल एसेट आ जाएगा, और एक तरीका यह है कि मैं ब्रैकेट ऐसे लगाऊं, कैसे, current assets minus current liabilities, तो उस केस में वर्किंग कैपिटल आ जाएगा। जैसे मर्जी कर लो। तो हम कह सकते हैं दो फॉर्मूला हो गए, एक तो सीधा सीधा है शेयर होल्डर फंड्स और लॉन्ग टर्म लोन्स को जोड़ दो, और दूसरा fixed assets plus current assets minus current liabilities, या फिर इसको ये कहें total assets minus current liabilities, या फिर इसको ये कहें fixed assets plus working capital. Simple सा फंडामेंटल है। अब जरा ध्यान से मेरी बातों को सुनेंगे। ये इस नाम से भी जाना जाता है और इसमें कई बच्चे ना कंफ्यूज हो जाते हैं। कई बार वो क्वेश्चन में अगर लॉन्ग टर्म फंड्स बोलता है, बच्चे ना ये फंड वर्ड को ध्यान से देखते नहीं और वो जल्दबाजी में इसको लॉन्ग टर्म लोन पड़ जाते हैं।
ध्यान रहे फंड वर्ड है, फंड का मतलब यहां पर पैसे से है और लॉन्ग टर्म मतलब जिन्होंने लंबे समय के लिए पैसा दिया है, अब चाहे वो मालिका को मालिकों का हो चाहे वो बाहर वालों का। तो कैपिटल एम्प्लॉयड का एक नाम और भी होता है और वो नाम क्या है? लॉन्ग टर्म फंड्स, या फिर हम इसको कह देते हैं टोटल लॉन्ग टर्म फंड्स। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टर्म है जो हम आगे चल के जब अपने रिवीजन को और बढ़ाएंगे तो वहां पर यूज करेंगे। अगर हम अपने इंस्टीट्यूट के स्टडी मैट को एनालाइज करेंगे तो हमें वहां पर पांच कैटेगरी ऑफ रेशियोज दिखेंगी। पहला लिक्विडिटी रेशियो, जिसको हम शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज भी बोल देते हैं, दूसरा लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज, तीसरा market test ratios, turnover ratios और पांचवा प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। हालांकि ये छह कैटेगरी है क्योंकि लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज के भी फर्दर दो सब डिवीजन है, एक कैपिटल स्ट्रक्चर रेशियोज और दूसरा कवरेज रेशियोज। हम अब क्या करने वाले हैं, हम अब एक एक करके हर एक रेशियो को रिवाइज करेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी करवा दूं ताकि आपकी रिवीजन के दौरान पुरानी सारी बातें आपको याद आ जाएं जो जो हमने क्लासेस के दौरान अच्छे से डिस्कस की थी। ठीक है, तो अब ऐसा करते हैं, हम लिक्विडिटी रेशियोज पर बात करते हैं। मैंने अभी कुछ टर्म्स भी डिस्कस करी आपके साथ, जैसे कि कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होता है, शेयर होल्डर फंड्स क्या होता है। ऐसे ही अभी कुछ टर्म्स आगे भी डिस्कस करेंगे, जैसे जैसे जिसका वक्त आएगा वो हम रिवाइज करते हुए चलेंगे। ठीक, तो चलिए हम अब बढ़ते हैं अपनी पहली कैटेगरी ऑफ रेशियोज, लिक्विडिटी, या फिर जिसे हम शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज भी बोलते हैं। शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज या लिक्विडिटी रेशियोज के अंडर हम दो रेशियोज को डिस्कस करते हैं, पहला करंट रेशियो और दूसरा क्विक रेशियो। अगर आपका ट्वेल्थ में कॉमर्स बैकग्राउंड रहा होगा तो वहां पर आपने देखी होगी ये रेशियो बड़ी फेमस हुआ करती थी। नाम ही देखो, शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी। ये रेशियोज बेसिकली बताती है क्या हम शॉर्ट टर्म में सॉल्वेंट हैं। सॉल्वेंट होने का मतलब ये है कि जितनी भी हमारी करंट लायबिलिटीज शॉर्ट टर्म में ड्यू होंगी, क्या हमारे पास उनको पे करने के लिए इनफ करंट एसेट्स हैं कि नहीं है। एग्जाम्पल, टाइम टाइम पर हमारे क्रेडिटर्स हमसे पेमेंट मांगने के लिए आएंगे तो उनको पैसा देने के लिए है कि नहीं। हर महीने सैलरी ड्यू होगी, साल महीना खत्म होते ही वो आउटस्टैंडिंग सैलरी बन जाएगी, तो आउटस्टैंडिंग सैलरी को पे करने के लिए, मतलब एम्प्लॉइज को पैसा देने के लिए है कि नहीं है हर महीने। हमारा अगर प्रीमाइसेस रेंट पर है तो आउटस्टैंडिंग रेंट हो जाएगा महीने के बाद, उसको देने के लिए पैसा है कि नहीं। तो सिंपल सी बात यह है कि शॉर्ट टर्म में जितनी भी हमारी ऑब्लिगेशंस आने वाली हैं, क्या उनको पे करने के लिए हमारे पास इनफ करंट एसेट्स हैं कि नहीं। इसी बात पर हमारी पहली रेशो फोकस करती है, करंट रेशो। अब मान लीजिए कि हमारे 10 करोड़ की हमारी करंट लायबिलिटीज है, मतलब ऐसी लायबिलिटीज जो जल्दी ही ड्यू होने वाली है, और 30 करोड़ के हमारे पास करंट एसेट्स है, तो रेशियो क्या निकल के आएगा, थ्री is to one. इसका मतलब ये कि हर एक रुपए की करंट लायबिलिटी को पे करने के लिए हमारे पास 3 रुपए के करंट एसेट्स होते हैं। Generally ideal current ratio two is to one कहा जाता है एकेडमिकली, हालांकि प्रैक्टिकली आइडियल करंट रेशियो जो है वो इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री वेरी करती है। इवन कई बड़ी कंपनीज तो नेगेटिव वर्किंग कैपिटल के कॉन्सेप्ट पे चलती हैं, बट स्टिल एकेडमिकली हम आइडियल करंट रेशियो क्या मान के चलते हैं, टू is to one.
लेकिन एक बात का आपको खास ध्यान रखना है, हमारा इंस्टीट्यूट स्टडी मैट में एक और बेंचमार्क देता है अपार्ट फ्रॉम 2:1। वो बोलता है कि ideal current ratio preferred by banks और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, मतलब बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो हैं वो ideal current ratio short term loan देते वक्त 2:1 नहीं 1.33:1 भी कंसीडर कर लेती है। मतलब अगर हमारी 100 रुपए की करंट लायबिलिटी है और 133 रुपए की करंट एसेट्स हमारे पास हैं तो बैंक्स उसमें भी ओके हो जाएंगी। ये बेंचमार्क हमारे इंस्टीट्यूट ने स्टडी मैट में दिया हुआ है और इस पर एमसीक्यू आ भी चुका है और फिर भी आ सकता है, वापस से आ सकता है। तो ये दो बेंचमार्क याद रखेंगे। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे what is ideal current ratio 2:1, what is ideal current ratio preferred by banks 1.33:1, ये बात को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अच्छा जी, उसके बाद अगर हम देखें करंट रेशियो का फॉर्मूला क्या है, current assets upon current liabilities, और करंट एसेट और करंट लायबिलिटीज की मदद से ही वर्किंग कैपिटल भी निकलता है। वर्किंग कैपिटल कैसे निकलता है, current assets minus current liabilities. तो देखा जाए तो वर्किंग कैपिटल के और करंट रेशियो के जो दो कंपोनेंट है वो सेम ही है, क्योंकि करंट रेशियो के जो दो कंपोनेंट होते हैं करंट एसेट और करंट लायबिलिटीज, इसकी मदद से वर्किंग कैपिटल भी निकल जाती है, इसलिए इसको वर्किंग कैपिटल रेशियो के नाम से भी जानते हैं। इस नाम पर भी एमसीक्यू आया हुआ है कि बताइए कि करंट रेशियो में से इसका कौन सा नाम है इन चारों में से, तो वर्किंग कैपिटल रेशियो भी एक नाम आप याद रखेंगे। जितनी बातें लिख रहा हूं सारी एमसीक्यू के लिए रिलेवेंट है। अब करंट रेशियो का जो, अ, कनेक्शन है वो वर्किंग कैपिटल के साथ भी होता है। क्या कनेक्शन होता है? अब हम ये बात जानते हैं कि करंट रेशियो का जो फॉर्मूला होता है वो current assets upon current liabilities होता है, नहीं? और मान लीजिए हमारे 30 करोड़ के करंट एसेट्स हैं और 10 करोड़ की करंट लायबिलिटी है, इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो करंट रेशियो आ जाएगी वो 3:1 आ जाएगी, या सिंपली 3 बोल सकते हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि बताइए what is working capital, तो आप क्या बोलोगे? सर वर्किंग कैपिटल के लिए करंट एसेट्स में से करंट लायबिलिटीज को माइनस कर दीजिए, मतलब ये आ जाएगा 20 करोड़। एक और एग्जांपल दूं, मान लीजिए करंट रेशियो के लिए हमारे पास करंट एसेट्स 10 करोड़ के हैं और करंट लायबिलिटीज भी 10 करोड़ की है, इसका मतलब ये आ गया 1:1। अगर ये 1:1 है, अगर आप अब वर्किंग कैपिटल कंप्यूट करोगे तो 10 माइनस 10 ये आ जाएगा कितना, 0। तो कहने की बात यहां पर यह है कि अगर हमारा करंट रेशियो 1 से ज्यादा है, 3:1 मतलब 1 से ज्यादा है, तो वर्किंग कैपिटल हमारी पॉजिटिव निकल के आती है। अगर हमारा करंट रेशियो एग्जैक्टली 1 है तो उस केस में वर्किंग कैपिटल हमारी 0 होगी। और लॉजिकली सोचिए ना, करंट रेशियो 1 से ज्यादा होने का क्या मतलब है कि current assets are more than current liabilities. अगर करंट एसेट्स करंट लायबिलिटी से ज्यादा होंगे तो working capital of course positive आएगी। और करंट रेशियो अगर 1 है, इसका मतलब करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज बराबर है। अगर ये दोनों बराबर होंगे तो डिफरेंस तो 0 ही आएगा ना। और सेम ऐसे ही करंट रेशियो मान लीजिए हम अगर कहें कि करंट, अ, हमारे करंट एसेट्स 5 करोड़ के हैं, करंट लायबिलिटीज 10 करोड़ की हैं, तो ये तो हमारा आ जाएगा 0.5:1, मतलब 1 से कम आ गया। और उस केस में वर्किंग कैपिटल हमारी नेगेटिव आ जाएगी, 5 माइनस 10 कितना होता है, माइनस फाइव।
तो तीन यहाँ से रिलेशनशिप आते हैं। अगर करंट रेशियो वन से ज्यादा है तो वर्किंग कैपिटल पॉजिटिव होगी, करंट रेशियो एग्जैक्टली वन है तो वर्किंग कैपिटल जीरो होगा, करंट रेशियो वन से कम है तो वर्किंग कैपिटल हमारा नेगेटिव होता है। इस पर भी एमसीक्यू आ जाता है। तो हमने यही बात यहाँ पर लिख दी है। अगर हमारा करंट रेशियो वन से ज्यादा है तो वर्किंग कैपिटल पॉजिटिव आएगा, ये इक्वल टू वन है तो जीरो आएगा, लेस देन वन है तो नेगेटिव आएगा। सिंपल सा फंडामेंटल है। तो करंट रेशियो से रिलेटेड तीन बातें दिमाग में रखनी है। पहला फॉर्मूला जो हो गया और उसका ऑल्टरनेटिव नाम, ऑल्टरनेटिव नाम क्या है? Working capital ratio. दूसरा बेंचमार्क टू is to one के साथ आपको एक और बेंचमार्क क्या याद रखना है, one point three three is to one. और तीसरा इसका करंट रेशियो का इसका वर्किंग कैपिटल के साथ connection, more than one positive, equal to one zero, अगर लेस देन वन नेगेटिव, ठीक है ना। दूसरा जो बेंचमार्क है शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज में वो है क्विक रेशियो का। और ये जो क्विक रेशियो है ये कह सकते हो थोड़ा सा रिजिड मेजर है, करंट रेशियो से थोड़ा सा रिजिड है। अब पहले मुझे ये बताएं कि करंट एसेट्स क्या होते हैं। सर करंट एसेट्स मतलब ऐसे एसेट्स जो 12 महीने के अंदर कैश में रियलाइज हो जाएंगे। और करंट लायबिलिटीज कौन सी? ऐसी लायबिलिटीज जो 12 महीने के अंदर हमें पे करनी है। अब कुछ लोग ये बोलते हैं कि ऐसे भी कुछ करंट एसेट्स होते हैं जो थोड़ा सा वक्त लेते हैं कैश में कन्वर्ट होने में, और ऐसे भी कुछ करंट एसेट है जो कैश में कन्वर्ट हो ही नहीं सकते। तो हमें ना ऐसे बताओ जो फटाफट कैश में कन्वर्ट हो जाए, जल्दी से जल्दी कैश में कन्वर्ट हो जाए, मतलब देर से कैश में कन्वर्ट होने वाले करंट एसेट्स को बाहर अगर निकाल दें तो बचे हुए करंट एसेट्स को हम फिर एक नाम दे देते हैं क्विक एसेट्स का। यहां पर हमने देख रहे हो अगर तो हमने यहां पर न्यूमरेटर में लिए हैं क्विक एसेट्स, डिनोमिनेटर तो वही करंट लायबिलिटीज ही है, लेकिन न्यूमरेटर में क्या लिया है हमने? क्विक एसेट्स। और क्विक एसेट्स बेसिकली होते क्या है? क्विक एसेट्स में हम क्या करते हैं, करंट एसेट्स को लेकर दो एसेट्स को बाहर कर देते हैं जो ज्यादा वक्त लगाते हैं कैश में कन्वर्ट होने में या कैश में कन्वर्ट होते ही नहीं। अब ध्यान से प्लीज सामने देखिएगा, ये सारे करंट एसेट लिए मैंने यहाँ पर, और इन करंट एसेट्स में से हम अगर दो एसेट्स को बाहर निकाल दें, कौन कौन से दो एसेट्स को? स्टॉक को और प्रीपेड एक्सपेंसेस को, तो बचे हुए जितने भी करंट एसेट्स हैं उसको हम एक नाम दे देते हैं। क्या नाम दे देते हैं? क्विक एसेट्स का। फिर से बोलता हूं, अगर हम अपने करंट एसेट्स में से दो एसेट्स को बाहर कर दें, स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस, तो बचे हुए करंट एसेट्स को हम एक नाम देते हैं क्विक एसेट्स। अब सवाल ये उठता है कि दो करंट एसेट्स को बाहर कर क्यों रहे हैं? देखो स्टॉक की अगर मैं बात करूं तो खासकर एक मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन के लिए स्टॉक बहुत ज्यादा वक्त लगा देता है कैश में कन्वर्ट होने में। आप सोचें, पहले आप रॉ मटेरियल का स्टॉक लेके आते हैं, फिर वो वर्क इन प्रोग्रेस मतलब डब्ल्यूआईपी का स्टॉक बनता है, फिर वो फिनिश गुड का स्टॉक बनता है। उसके बाद अगर हमारी इंडस्ट्री में उधार पे सेल देने का अगर ट्रेंड है, सेल देने का, उधार पे सेल करने का चलन है, तो फिर वो डेटर में कन्वर्ट होगा और डेटर फिर हमें दो तीन महीने बाद पेमेंट करेंगे, वो और दो तीन महीने बाद कैश में कन्वर्ट होगा। इसका मतलब हम स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल लेके आए, वो W I P finish good debtor, उसके बाद जाके कैश में कन्वर्ट हुआ, मतलब बहुत ज्यादा वक्त ले गया कैश में कन्वर्ट होने के लिए।
तो हमने कहा भाई ऐसे एसेट्स की बात करो जो बहुत जल्दी कैश में कन्वर्ट हो, बाहर निकालो स्टॉक को। स्टॉक को तो इसलिए बाहर निकाल दिया क्योंकि वो क्विक की डेफिनेशन में नहीं आ रहा। और प्रीपेड एक्सपेंस तो ऐसा करंट एसेट है जो कैश में कन्वर्ट होता ही नहीं। अब जरा लॉजिकली सोचिए, आप जब भी कभी किसी इंश्योरेंस कंपनी को इंश्योरेंस पे करते हो तो पूरे साल भर का पे करते हो। मान लो हमारा लॉजिस्टिक्स का काम है, बड़े सारे ट्रक है हमारे पास और हम ट्रक्स का इंश्योरेंस करवा लेते हैं। अब मान लीजिए एक जनवरी को हमने इंश्योरेंस करवा लिया, बारह करोड़ रुपए दिए इंश्योरेंस कंपनी को, पूरे साल भर का इंश्योरेंस करा लिया। अब बारह करोड़ बारह महीने के हैं, एक जनवरी को कराया, इकतीस मार्च को हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज होते हैं। तो इकतीस मार्च को अगर आप देखो तो तीन महीने ही बीते हैं, मतलब नौ महीने नौ करोड़ रुपए का इंश्योरेंस प्रीमियम इकतीस मार्च को प्रीपेड कहलाएगा। क्या ये इंश्योरेंस कंपनी अगर मैं जितना चाहूं पैसे मेरे वापस कर देगी इंश्योरेंस के? नहीं करेगी। इंश्योरेंस कंपनी से कोई रिफंड नहीं आता इंश्योरेंस प्रीमियम का। तो इसको एसेट क्यों दिखाते हैं? क्योंकि अभी इस नौ महीने के इंश्योरेंस प्रीमियम के अगेंस्ट सर्विस मिलेगी, लेकिन अगले साल मिलेगी इकतीस मार्च को। लेकिन हम इसे क्या बोलेंगे? एसेट बोलेंगे, प्रीपेड इंश्योरेंस बोलेंगे, क्योंकि ये कैश में कन्वर्ट होगा नहीं, इसलिए इसको भी बाहर कर दिया। तो हमने कहा भाई करंट एसेट में से इन दो को तो बाहर करो और बचे हुए एसेट्स को बोलो क्विक एसेट्स, क्योंकि अब ऐसे एसेट्स है जो जल्दी ही कैश में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब बचे हुए क्या होगा? कैश होगा खुद, डेटर्स होंगे, डेटर का तो अगला स्टेप भी कैश है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स होंगी वो भी हम कभी भी बेच सकते हैं। आप सोच पा रहे हैं, बाकी के बचे हुए जितने भी हमारे करंट एसेट है वो जल्दी कैश में कन्वर्ट हो जाएंगे। अच्छा, अब सवाल ये उठता है, कई बार एकेडमिकली वो प्रीपेड एक्सपेंसेस की इंफॉर्मेशन देगा नहीं या फिर खुद ही बोल देगा जीरो है। प्रीपेड एक्सपेंसेस ज्यादा पॉपुलर आइटम नहीं है, मान लीजिए उसने उसकी इंफॉर्मेशन दी नहीं या खुद ही बोल दिया जीरो है, तो उस केस में करंट एसेट्स में से, क्योंकि प्रीपेड एक्सपेंसेस तो है ही नहीं, सिर्फ स्टॉक स्टॉक माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा? क्विक एसेट्स आ जाएगा। तो यहां पर अब इसी को आप बात को देख लीजिए, हम कह रहे हैं कि भाई करंट एसेट्स में से अगर हम स्टॉक को और प्रीपेड एक्सपेंसेस को माइनस कर देते हैं तो क्या आ जाता है? क्विक एसेट्स आ जाता है। या फिर ये कहें कि करंट एसेट्स बेसिकली तीन एसेट्स से मिलके बना, क्या क्या? स्टॉक, प्रीपेड एक्सपेंसेस और बाकी के सारे के सारे जो बचे हुए एसेट है उसको हमने क्या नाम दे दिया? क्विक एसेट्स। और अगर प्रीपेड एक्सपेंसेस मिसिंग है तो हम उसको जीरो मान लेंगे, और कई बार क्वेश्चन खुद भी बोल देगा कि जीरो है, तो उस केस में क्या होगा, क्योंकि प्रीपेड एक्सपेंसेस तो है नहीं, फिर हम करंट एसेट्स में से स्टॉक को अगर माइनस कर दे तो फिर क्या आ जाएगा? क्विक एसेट्स। या फिर ये कहें स्टॉक जो है करंट एसेट्स और क्विक एसेट्स का डिफरेंस हो जाएगा उस केस में। वैसे डिफरेंस क्या होता है स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस, पर कई बार वो नहीं होगा, तो फिर हम कहेंगे कि फिर सिर्फ स्टॉक और स्टॉक ही डिफरेंस होगा। अब क्योंकि क्विक रेशियो निकालते वक्त हमने देखा, आप अगर देखें यहां पर तो हम क्विक एसेट ले रहे हैं और क्विक एसेट्स का मतलब current assets minus stock minus prepaid expenses. दो बड़े करंट एसेट्स को बाहर कर दोगे तो आपका बेंचमार्क तो रिलैक्स होना ही है, और वो क्या हो गया वन is to one. और इसके अलावा आपको जो मेन बात और ध्यान रखनी है, ये दो नाम भी याद रखने हैं, इस पर भी एमसीक्यू बन सकता है। दो नाम और कौन से हैं क्विक रेशियो के? लिक्विड रेशियो भी बोल देते हैं और एसिड टेस्ट रेशियो भी इसको बोल दिया जाता है।
ये जो दो सेंटेंसेस है इस पर भी जनरली एमसीक्यू बन जाता है। करंट रेशियो अगर हमारा आइडियल रेशियो से ज्यादा मेंटेन्ड है तो हम बोल देते हैं उसे ओवर इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। लॉजिकल सी बात है, मान लीजिए हमारा ideal current ratio two is to one का होता है और हमारा फाइव इज टू वन है। इसका क्या मतलब हुआ कि हर एक रुपए की करंट लायबिलिटी को पे करने के लिए दो रुपए के करंट एसेट इनफ थे, पर हमने पांच रुपए के मेंटेन कर रखे हैं। मतलब हमने ज्यादा पैसा फंसाया हुआ है स्टॉक में, डेटर में, बैंक बैलेंस में, नीडेड नहीं था, ओवर इन्वेस्टमेंट कर रखी है। और यही अगर आइडियल से कम है, इसका मतलब ये कि टू इज टू वन का जरूरी था, हमारा suppose one is to one है, point five is to one है, मतलब ये अंडर इन्वेस्टमेंट है, कम इन्वेस्टमेंट कर रखी है। तो ये कई बार एमसीक्यू आया भी हुआ है कि अगर हमारा आइडियल से ज्यादा करंट रेशियो है या क्विक रेशियो है, क्विक रेशियो के लिए आइडियल क्या है, one is to one, one is to one से ज्यादा है क्विक रेशियो या टू इज टू वन से ज्यादा है करंट रेशियो, तो हम कहेंगे ओवर इन्वेस्टमेंट है, इससे कम है तो हम कहेंगे अंडर इन्वेस्टमेंट है। और कई बार ना बहुत ज्यादा करंट रेशियो होना कोई अच्छी बात थोड़ी है, कई बार वो गलत सिग्नल भी है। एग्जाम्पल, बहुत हाई करंट रेशियो है, रीजन देखा तो पता लगा हमारे पास ऐसा स्टॉक रखा हुआ था जो बिकता ही नहीं है, नॉन मूविंग स्टॉक है, डेड स्टॉक है। और ज्यादा देखा तो देखा ऐसे डेटर भी हमारी बुक्स में है जो हमारे पैसे वापस ही नहीं कर रहे, हमारा इनएफिशिएंट कलेक्शन सिस्टम है, दो महीने का उधार दिया था, छह महीने हो चुके हैं। हमने और देखा तो हमारे पास इतना कैश रखा हुआ है, हमें, हमें ही समझ नहीं आ रहा कहाँ इन्वेस्ट करें। मतलब कंपनीज के पास, कंपनी के पास इन्वेस्टमेंट के लिए प्लान नहीं है, कैश आइडल रखा हुआ है, खाली कैश भी तो दिक्कत है ना। तो करंट रेशियो बहुत ज्यादा होना कई बार ये भी हो सकता है कि हमारे अकाउंट्स मैनिपुलेटिव हो, विंडो ड्रेसिंग का सहारा बन गया हो वो, ठीक है। आगे की कॉन्सेप्ट रिवाइज करने से पहले ऐसा करते हैं, जितने कॉन्सेप्ट्स हमने अभी तक पढ़े हैं ना, पहले उनके बेसिस पे जो इंपॉर्टेंट एग्जाम एमसीक्यूज हैं वो एक बार फटाफट से देख लेते हैं, ठीक है। फिर हम अपने अगले कॉन्सेप्ट को रिवाइज करना शुरू करेंगे। एक इंपॉर्टेंट यहाँ डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि हम यहाँ पर रिवीजन कर रहे हैं तो ऑफकोर्स हमारी एमसीक्यूज सॉल्व करते वक्त जो स्पीड रहेगी वो रेगुलर क्लासेस से थोड़ी सी ज्यादा रहेगी, ठीक। आइए question number one. Question number one एक एग्जामिनेशन क्वेश्चन है, दिसंबर 21 में आया। कहता है प्रोप्राइटरी फंड्स एज, अभी हमने डिस्कस किया था कि proprietary fund basically share holder fund का ही दूसरा नाम है। शेयर होल्डर फंड्स के मैंने दो पॉपुलर नाम आपको लिखवाए, एक प्रोप्राइटरी फंड्स और दूसरा नेटवर्थ। क्या होता है share holder fund? Equity capital plus preference capital plus reserve and surplus minus losses minus fictitious assets, यही होता है। इसमें जो ए है इसमें वो equity capital preference capital plus reserve इतना तो बोल रहा है, यहां तक ठीक है, लेकिन आगे वाले पार्ट्स में उसने फिक्टिशियस एसेट्स को माइनस करने की बात भी की है। इसका मतलब क्योंकि इससे बेहतर ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है, हम ए को टिक नहीं करके आएंगे। बी में तो उसने रिजर्व जोड़ने की बात भी नहीं करी, तो ये भी नहीं हो सकता। सी और डी में आप देखोगे बिल्कुल ऑलमोस्ट सब कुछ सेम बातें लिखी हैं, पर यहां पर फिक्टिशियस एसेट्स को माइनस की बात कर रखी है और यहां पर फिक्टिशियस एसेट्स को प्लस करने की बात कर रहा है। ऑफकोर्स ये फिक्टिशियस एसेट्स लॉसेज ही होते हैं, ये प्लस तो हो नहीं सकते, इसलिए ये भी ऑप्शन से बाहर है। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? सी।
Question number two, which of the following is classified as liquidity ratio. हमने दो तरह की लिक्विडिटी रेशियो देखी, current ratio, quick ratio. Current ratio का एक और नाम working capital ratio, quick ratio का एक और नाम, दो नाम रादर, एक लिक्विडिटी रेशियो और दूसरा एसिड टेस्ट रेशियो। यहाँ चार ऑप्शन में जो हमें दे रखा है वो एसिड टेस्ट रेशियो दिया हुआ है, इसका मतलब सही आंसर कौन सा हो जाएगा? एसिड टेस्ट रेशियो। यही हमारी एक लिक्विडिटी रेशियो जो कि क्विक रेशियो का दूसरा नाम है। बाकी की रेशियोज जो है वो दूसरे क्लासिफिकेशन में फॉल करेंगी जो हम आगे चल के डिस्कस करेंगे ही। ये क्वेश्चन भी एग्जामिनेशन क्वेश्चन है, अगस्त 2021 में ये आया। आप सोचेंगे सर अगस्त में तो कोई पेपर होते ही नहीं, जून या दिसंबर होते हैं। 2021 में कोविड की वजह से जून का अटेम्प्ट पोस्टपोन हुआ था और अगस्त में जाके एग्जाम हुए थे, ठीक है ना। Question number three, which of the following is also known as working capital ratio. देखो ये भी एग्जामिनेशन क्वेश्चन है। वर्किंग कैपिटल रेशियो किसका दूसरा नाम होता है? करंट रेशियो का, because दोनों के कंपोनेंट सेम होते हैं। करंट रेशियो का formula current assets upon current liabilities, और वर्किंग कैपिटल निकालते वक्त भी हम इन्हीं दो कंपोनेंट्स की मदद से वर्किंग कैपिटल निकालते हैं, current assets minus current liabilities. Question number चार, ideal norm preferred by banks, ideal norm preferred by banks for current ratio. अगर सिर्फ आइडियल नॉर्म पूछता करंट रेशियो का टू is to one, लेकिन प्रेफर्ड बाय बैंक्स बोला है तो हम फिर यहां पर क्या करके आएंगे, one point three three is to one tick करके आएंगे। ये बात हमने डिस्कस करी थी। आपको बहकाने के लिए उसने टू is to one भी दे रखा है, लेकिन ध्यान रखें वो बोल रहा है प्रेफर्ड बाय बैंक्स, ये हमारे इंस्टीट्यूट का स्टडी मैट का एजम्पशन है, तो ये हम one point three three is to one ही टिक करके आएंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये हमने अभी नोट डिस्कस किया था कि अगर हम आइडियल रेशियो से ज्यादा इन्वेस्टमेंट या ज्यादा रेशियो मेंटेन करते हैं तो हम बोलेंगे हमने ओवर इन्वेस्टमेंट कर रखा है। अगर हम आइडियल से कम मेंटेन करते हैं तो हम बोलेंगे हमने अंडर इन्वेस्टमेंट कर रखा है। Liquid ratio lower than one is to one, liquid ratio का आइडियल क्या होता है वन is to one, हमने लोअर वन is to one से कम लिक्विड रेशियो मेंटेन कर रखी है तो हम क्या बोलेंगे कि हमने अंडर इन्वेस्टमेंट कर रखी है, तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी। क्वेश्चन नंबर छह, एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह से इस तरह के क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आए हुए हैं। फिलहाल जो मैं क्वेश्चन आपको करवा रहा हूं वो दिसंबर 2016, मतलब जो पहले वाला सिलेबस था वहां पर कॉस्ट एंड Management Accounting करके एक पेपर हुआ करता था, उसमें रेशियोज टॉपिक था, लेकिन ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है अलग अलग फिगर्स के साथ, लेकिन एसेंस यही था। आइए जरा देखते हैं क्या पूछता है इसमें। The relevant data from financial statements of Ross Limited as on 31st March 2016 is given below. हमें यहां पर कैश दिया है, ट्रेड रिसीवेबल्स मतलब डेटर बीआर वगैरह दिए हैं, इन्वेस्टमेंट्स दे रखी हैं, शॉर्ट टर्म है, इसका मतलब 12 महीने से कम पीरियड में रियलाइज हो जाएंगी, स्टॉक दिया हुआ है, प्रीपेड एक्सपेंसेस हैं, करंट लायबिलिटीज है और क्विक रेशियो निकालने के लिए बोला है। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि क्विक रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है। सर क्विक रेशियो का फॉर्मूला होता है quick assets upon current liabilities. तो देखा जाए तो हमारे पास यहां पर करंट लायबिलिटीज तो हैं, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। मेन हमें मेहनत किस पे करनी है? मेन हमें मेहनत ये क्विक एसेट्स को निकालने पर करनी है। और क्विक एसेट्स को निकालने के लिए हमें ध्यान रखना है सारे करंट एसेट लेने हैं, लेकिन दो छोड़कर। कौन से दो छोड़ने हैं? स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस। क्या हम कैश लेंगे? हाँ जी, हमें कैश लेना है, कैश बिल्कुल कंसिडर करेंगे। क्या हम ट्रेड रिसीवेबल लेंगे? हाँ, इसमें डेटर बीआर है, ये भी लेंगे। क्या हम इन्वेस्टमेंट्स लेंगे? बिल्कुल शॉर्ट टर्म है, बारह महीने से कम पीरियड में रियलाइज हो जाएंगी और हमारी इन्वेस्टमेंट हमारी है, जब चाहे मर्जी बेच देंगे, क्या प्रॉब्लम है? शॉर्ट टर्म लिखा हुआ है तो ये भी है। बस ध्यान रखना दो एसेट नहीं लेते। जब हम क्विक एसेट्स की बात करते हैं तो दो एसेट नहीं लेते, स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस। तो यहां पर हम इन दोनों को इग्नोर कर देंगे, सिंपल, इन दोनों को इग्नोर कर दो। इसका मतलब बचे हुए तीन तो हमारे क्विक एसेट्स हैं ही। तो हमारे क्विक एसेट्स अगर मैं इन तीनों को जोड़ देता हूं तो साढ़े पांच लाख और तीन, ये आठ लाख अस्सी हजार आना चाहिए। एक बार आप भी कैलकुलेटर पर चेक कर लीजिए क्या आठ अस्सी आ रहा है। अगर आठ लाख अस्सी हजार आ रहा है तो हम यहाँ लिख देंगे आठ लाख अस्सी हजार और करंट लाइबिलिटीज हमारी यहाँ ये रही दस लाख रुपए की, तो यहाँ हम मेंशन कर देंगे दस लाख, ये हो जाएगा आठ लाख अस्सी हजार अपॉन दस lakh, zero point eight eight is to one. एक बार चेक कर लीजिए क्या आपका भी यही आ रहा है, सही आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन, ये भी एग्जामिनेशन क्वेश्चन है, दिसंबर 19 में आया। क्लोजिंग स्टॉक हमें दे रखा है 648 लाख का, प्रीपेड एक्सपेंसेस दे रखे हैं 32 लाख। ध्यान रखें स्टॉक दे रखा है, प्रीपेड एक्सपेंसेस दे रखे हैं, दोनों ही क्विक एसेट्स का हिस्सा नहीं होते, ठीक। फिर हमको लिक्विड एसेट्स दे रखे हैं 1830 लाख के, लिक्विड रेशियो दे रखी है 1.5:1 और हमसे यहां पर ध्यान रखें वर्किंग कैपिटल मांगी है। वर्किंग कैपिटल मांगने का मतलब हमें करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज का डिफरेंस चाहिए, यही तो हुआ। तो हम करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज अगर निकाल लेते हैं तो बात हमारी बन जाएगी, क्या प्रॉब्लम है। अच्छा अब जरा सोचें, लिक्विड एसेट्स हैं, लिक्विड एसेट्स में दो एसेट नहीं होते, कौन कौन से? स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस। अगर मैं ये जोड़ देता हूं तो इन सब का टोटल क्या आ जाएगा? Current assets. तो करंट एसेट्स हम यहां पर इजीली निकाल सकते हैं। कैसे निकाल लेंगे? लिक्विड एसेट्स में आप स्टॉक जोड़ दो, प्रीपेड एक्सपेंसेस जोड़ दो और आप करंट एसेट्स निकाल दोगे। तो लिक्विड एसेट्स हमारे हैं 1830 लाख, स्टॉक हमारा है 648 लाख और ये हमारा हो गया 32 लाख। इन तीनों को जरा जोड़ के बताओ कितना आ रहा है। सर 1830, 648 प्लस 32, ये होता है 2510 लाख। 2510 लाख। कोई प्रॉब्लम नहीं। करंट लायबिलिटी निकालने के लिए क्या करोगे सर? लिक्विड एसेट्स है, लिक्विड रेशियो है, तो क्या प्रॉब्लम है? लिक्विड रेशियो का फॉर्मूला बताओ सर। लिक्विड रेशियो का formula liquid assets upon current liabilities. अगर लिक्विड रेशियो का formula liquid assets upon current liabilities होता है, लिक्विड रेशियो हमें पता है 1.5 है, लिक्विड एसेट्स भी हमें दे रखे हैं 1830 है, तो करंट लायबिलिटीज निकल जाएगा। 1830 डिवाइडेड बाय 1.5, जरा बताना कितना आता है, 1830 डिवाइडेड बाय 1.5, ये आ रहा है 1220 लाख, 1220 लाख। तो आप अगर चेक करें हमारे पास करंट एसेट्स भी आ गया और हमारे पास करंट लायबिलिटीज भी आ गया, और अब आप इन दोनों की मदद से वर्किंग कैपिटल निकाल लीजिए। Working capital current assets minus current liabilities होता है, तो 2510 माइनस 1220 और 2510 माइनस 1220, ये हो गया 1290 लाख। खत्म। एग्जाम एमसीक्यूज करवा रहा हूं मैं सारे आपको, ताकि हम बिल्कुल जो रिवीजन कर रहे हैं हमें पता हो कि हाँ ये एग्जाम के लिए रेलेवेंट है, ठीक है ना। अच्छा जी, ये हमारा 1290 जो है सही आंसर, मतलब B is the correct answer. Question number 8, इस क्वेश्चन में हमको वर्किंग कैपिटल दिया हुआ है 119 लाख का। टोटल लायबिलिटीज ध्यान रखें, वर्ड है टोटल लायबिलिटीज ये दिया हुआ है, नॉन करंट लायबिलिटीज दिया हुआ है। नॉन करंट लायबिलिटीज का मतलब लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज दे रखा है, टोटल लायबिलिटीज दे रखा है। अभी मैं कुछ आगे पढ़ूं, मुझे बताओ क्या इन दोनों की मदद से आप करंट लायबिलिटीज नहीं कंप्यूट कर सकते? भाई टोटल मतलब लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों का सम टोटल गिवन है। अगर मैं टोटल में से लॉन्ग टर्म वाली लायबिलिटीज को माइनस कर दूंगा तो बची हुई कौन सी होंगी? करंट लायबिलिटीज ऑफ कोर्स। और हमसे मांगा क्या है यहाँ पर? करंट रेशियो मांगा है। करंट रेशियो का मतलब हमें करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज दोनों ही चाहिए होंगे। तो पहले तो आप आराम से करंट लायबिलिटीज कंप्यूट कर लो। करंट लायबिलिटीज कैसे आ जाएंगी? टोटल लायबिलिटीज में से लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज या फिर नॉन करंट लायबिलिटीज, एनसीएल भी बोल देते हैं, वो निकाल लीजिए, माइनस करके निकाल लीजिए आप। टोटल लायबिलिटीज है 225 माइनस 140, बताइए जरा कितना आ रहा है सर? 225 माइनस 140 होता है 85 लाख, 85 लाख। अब आपको यहां पर वर्किंग कैपिटल दे रखा है, ये करंट लायबिलिटीज हमारा आ गया। अब हमें वर्किंग कैपिटल दे रखा है जो कि आता है current assets minus current liabilities करके। वर्किंग कैपिटल हमें पता है 119 है और करंट एसेट्स हमें नहीं पता, करंट लायबिलिटीज लेकिन पता है। तो आप इसकी मदद से अब आप करंट एसेट्स भी निकाल सकते हो। 119 और 85 को जोड़ दीजिए, 119 प्लस 85 कितना आ रहा है? 204, 204, 204। ये हमारा करंट एसेट्स आ गया 204 लाख। और अब करंट रेशियो कंप्यूट कर लीजिए, current assets upon current liabilities 204 upon 85, भाई लाख लाख तो कट गया ना आपस में, ऊपर भी लाख नीचे भी लाख, 2.4 आ गया ये, 2.4 is to one. क्या ऑप्शंस में है 2.4? बिल्कुल है, ए। देख लो जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में हमें करंट रेशियो दे रखा है, एसिड टेस्ट रेशियो मतलब लिक्विड रेशियो दे रखा है और करंट लायबिलिटीज दे रखा है। हमसे इन्वेंट्री का वैल्यू मांगा है और ये भी एग्जामिनेशन क्वेश्चन है। आप जानते हो करंट लायबिलिटीज का जो अमाउंट है या करंट लायबिलिटीज की जो फिगर है वो एसिड टेस्ट रेशियो मतलब लिक्विड रेशियो में भी यूज होता है और करंट रेशियो में भी यूज होता है। दोनों के डिनोमिनेटर में हम क्या लेते हैं, करंट लायबिलिटी लेते हैं। तो हम एक बार करंट रेशियो में और एक बार एसिड टेस्ट रेशियो में करंट लायबिलिटीज का यूज करके करंट एसेट्स और लिक्विड एसेट्स कंप्यूट कर सकते हैं। आइए जरा देखिए, सबसे पहले करंट रेशियो का फॉर्मूला बताइए, current assets upon current liabilities. Current ratio हमारी है 4, current assets upon current liabilities है 31। आप यहाँ पर 31 इंटू 4 करके करंट एसेट्स को कंप्यूट कर सकते हैं। बताइए जरा करंट एसेट्स कितना आ गया, 31 इंटू 4, 124 लैक्स। कोई प्रॉब्लम नहीं सर। एसिड टेस्ट रेशियो मतलब क्विक रेशियो का दूसरा नाम ही एसिड टेस्ट रेशियो होता है। एसिड टेस्ट रेशियो या क्विक रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, quick assets upon current liabilities. Quick ratio हमें दे रखी है 2.8। क्विक एसेट्स हम यहाँ पर कंप्यूट कर सकते हैं, जैसे करंट एसेट्स कंप्यूट किए हैं तो हमारे क्विक एसेट्स हो जाएंगे 31 को मल्टीप्लाई कर देंगे 2.8 से और ये हमारा आ जाएगा 31 मल्टीप्लाइड बाय 2.8, 86.8, 86.8। अब आप जरा मुझे बताइए, करंट एसेट्स आपके पास हैं, क्विक एसेट्स आपके पास हैं और दोनों का डिफरेंस क्या होता है? करंट एसेट्स में कौन से दो एसेट एक्स्ट्रा होते हैं, स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस, या कहें क्विक एसेट में कौन से दो एसेट कम होते हैं, स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस। दोनों का डिफरेंस क्या होता है, मतलब स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस। और मैंने आपको एक, जब मैं आपको रिवाइज करवा रहा था इस रेशियो के बारे में, मैंने आपको बताया था अगर कभी हमें प्रीपेड एक्सपेंसेस की इंफॉर्मेशन ना दे रखी हो तो उसको जीरो मान लिया करते हैं। भाई स्टॉक जीरो होना इंपॉसिबल है, लेकिन प्रीपेड एक्सपेंसेस का जीरो होना बिल्कुल लाजमी है, हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम यहां पर ये एजम्पशन लेते हुए कि assuming prepaid expenses are nil, stock is the only difference between quick assets and current assets. तो हम यहां पर स्टॉक, भाई आपको पता है ना इन्वेंटरी मतलब स्टॉक ही होता है, है ना, पता है ना आपको। Stock is equal to current assets minus quick assets, 124 minus 86.8, 124 minus 86.8, 37.2 lakhs. ठीक है जी, 37.2 lakhs, C is the answer.
क्वेश्चन नंबर टेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये कई बार आ चुका है। इस क्वेश्चन की खास बात पता है क्या है, यहां पर इसने हमें दो चीजें दी हैं, एक करंट रेशियो दी है और दूसरा वर्किंग कैपिटल दिया है। करंट रेशियो दिया है और वर्किंग कैपिटल दिया है। हालांकि इस क्वेश्चन में इसने हमसे करंट लायबिलिटीज मांगी है, पर इन दोनों की मदद से, किन दोनों की मदद से, करंट रेशियो की मदद से और वर्किंग कैपिटल की मदद से हम कई सारी कैलकुलेशंस कर सकते हैं। करंट लायबिलिटीज तो भी हम निकाल के दिखाएंगे ही, इसकी मदद से करंट एसेट्स भी निकल जाएगा, इनकी मदद से करंट रेशियो निकालना चाहें वो भी निकल जाएगा। तो सेम इंफॉर्मेशन देगा, मतलब वो कई बार एग्जाम में दे चुका है करंट रेशियो और वर्किंग कैपिटल, तो कई बार वो करंट रेशियो मांग लेता है, कई बार वो करंट एसेट्स मांग लेता है, कई बार करंट लायबिलिटी, जैसे यहाँ करंट लायबिलिटीज मांगा है वो मांग लिया है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको यूज कैसे करना है, एक ट्रिक है यहां पर, ध्यान से प्लीज देखिएगा। देखिए हम ये बात जानते हैं कि करंट रेशियो का फॉर्मूला होता है current assets upon current liabilities, ठीक है। हमें यहां पर गिवन है करंट रेशियो 2.5:1, मतलब 2.5 अपॉन 1, और current assets upon current liabilities, हम कह सकते हैं कि जो करंट एसेट्स हैं वो ढाई गुना है किसके, करंट लायबिलिटीज के, कह सकते हैं हम। कोई प्रॉब्लम है इसमें? नहीं सर। अच्छा जी, अब हमें ये पता है कि जो वर्किंग कैपिटल है उसको निकालने का तरीका होता है current assets minus current liabilities. अगर हम देखें वर्किंग कैपिटल का फिगर हमको यहां पर दे रखा है 120 लाख, दो अभी फिलहाल अननोन वेरिएबल है, लेकिन मैं अगर इस करंट एसेट्स की जगह 2.5 CL लिख दूं, ये 2.5 CL लिख दूं, तो सिर्फ एक ही अननोन वेरिएबल रह जाएगा, कौन सा, CL, और निकल जाएगा CL। मैं कहना क्या चाह रहा हूं, by putting the value of current assets in above equation we get, इसको आप एक इक्वेशन बोल दो, क्या प्रॉब्लम है? तो वर्किंग कैपिटल जो हमें पता है इस क्वेश्चन में कितना पता है, 120 लाख। वर्किंग कैपिटल की जगह मैं लिख रहा हूं 120 लाख, करंट एसेट्स की जगह लिख रहा हूं मैं यहां पर क्या, 2.5 CL, 2.5 CL ये मैं लिख देता हूं यहां पर, माइनस CL, इस CL के आगे कुछ नहीं है तो आप जानते हैं ना 1 होता है, इतना तो मैथमेटिक्स आपको आता होगा। और ये 1.5 CL आ जाएगा, 1.5 CL is equals to 120 lakh, और हमारा CL हो जाएगा 120 डिवाइडेड बाय 1.5, 120 डिवाइडेड बाय 1। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, 80 लाख। अब आप मुझे बताइए, अगर आपके पास करंट लायबिलिटीज आ चुका है तो क्या आप करंट एसेट नहीं निकाल सकते? 2.5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर मान लो इस क्वेश्चन में करंट एसेट मांगा होता, करंट रेशियो मांगा होता, तो आपको करंट लायबिलिटीज और करंट एसेट निकालना पड़ता, उसकी मदद से करंट रेशियो निकल जाता। तो बहुत कुछ हो सकता है ऐसे क्वेश्चन में, बहुत कुछ निकल सकता है। फिलहाल यहां इसकी रिक्वायरमेंट करंट लायबिलिटी की थी, जो कि 80 लाख रुपए हमारा आ चुका है। इसका मतलब सही आंसर है सी।
I hope कि मेरी बात आपको समझ में आ रही है। मैं फिर से बोलूंगा, अगर ये चैप्टर आपको डिटेल में पढ़ना है, पूरा का पूरा Ratio Analysis यूट्यूब पे डला हुआ है, वहां पे हम तो बहुत क्वेश्चंस करते हैं। यहाँ तो फिर भी थोड़ा फास्ट ट्रैक पे चल रहा हूँ। जब मैं रेगुलर क्लासेस लेता हूँ तो मेरा एक सीधा सीधा दिमाग में फंडामेंटल रहता है कि सामने वाले से कुछ एक्सपेक्ट मत करो, इस तरीके से पढ़ाओ कि सामने वाले को कुछ आता ही नहीं है। हम रेगुलर क्लासेस में इसी बात को दिमाग में रखते हुए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं कि सामने वाले से एक्सपेक्टेशन मत रखो, बिल्कुल बेस से बात करते हैं। बट अभी ये रिवीजन क्लास है तो रिवीजन क्लास को तो उसके एनवायरनमेंट को तो इज्जत देनी पड़ेगी ना कि वहां पर थोड़ा सा ऑफकोर्स फास्ट ट्रैक पे होता है। तो देख लीजिए प्लीज इस क्वेश्चन को एक बार, फिर हम आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ये भी एग्जाम में कई बार आया हुआ है। इसको करने के बाद फिर हम अपने अगले कॉन्सेप्ट्स की तरफ बढ़ेंगे जो हम रिवाइज करेंगे। इस क्वेश्चन में अगर आप देखें तो करंट रेशियो दे रखा है 2.5:1, लिक्विड रेशियो दे रखा है 1:1, स्टॉक दे रखा है 60,000। यहां पर भी हमसे करंट लायबिलिटी मांगी है, पिछले क्वेश्चन में भी करंट लायबिलिटी मांगी थी, पर पिछले क्वेश्चन में क्या था, करंट रेशियो और वर्किंग कैपिटल गिवन था। यहां पर करंट रेशियो, लिक्विड रेशियो और स्टॉक गिवन है और इसकी मदद से हमें करंट लायबिलिटी निकालनी है। एक और एग्जामिनर का बहुत फेवरेट क्वेश्चन। अच्छा जी, यहां पर क्या ट्रिक चलनी है हमें, हमें पता है कि करंट रेशियो का फॉर्मूला होता है current assets upon current liabilities, ये बात हमने पीछे भी देखी और ये हमें गिवन है यहाँ पर 2.5:1। हम कह सकते हैं कि करंट एसेट्स जो हैं वो 2.5 टाइम्स है करंट लायबिलिटीज के, ठीक, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। लिक्विड रेशियो का फॉर्मूला होता है लिक्विड एसेट्स या quick assets upon current liabilities. Liquid ratio हमें दे रखा है 1:1, liquid assets upon current liabilities. यहां पर हम कह सकते हैं कि लिक्विड एसेट्स बराबर है करंट लायबिलिटीज के, कोई दिक्कत नहीं सर। फिर हम ये भी बात जानते हैं कि जो स्टॉक है, स्टॉक है वो डिफरेंस होता है, किसका डिफरेंस होता है, करंट एसेट्स का और लिक्विड एसेट्स का। क्योंकि प्रीपेड एक्सपेंसेस की इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम जीरो मान सकते हैं, ये बात मैंने लिखवा भी दी थी आपको पीछे। स्टॉक का हम अगर प्री, अगर प्रीपेड एक्सपेंसेस के बारे में कुछ नहीं बताया तो हम ये मान सकते हैं कि करंट एसेट और क्विक एसेट्स का जो डिफरेंस है वो सिर्फ स्टॉक है। स्टॉक हमें यहाँ पे पता है 60,000 है। करंट एसेट की जगह हम पुट कर सकते हैं 2.5 CL, liquid asset की जगह पुट कर सकते हैं करंट लायबिलिटीज, और हम कह देंगे 1.5 CL is equals to 60,000, और आप यहाँ पर करंट लायबिलिटीज कंप्यूट कर सकते हैं 60,000 को 1.5 से डिवाइड करके 40,000। बस यही था। 40,000 का मतलब हो गया ए इज द आंसर। हमने आज जितना भी डिस्कस किया है प्लीज उसको अच्छे से रिवाइज कीजिएगा। हम मिलते हैं अब अगली क्लास में, अपने रिवीजन को आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you so very much, take care, bye.